अयोध्यामा श्री रामना दर्शन अधूरा रहेशे जो तमें अयोध्यानी मुलाकात लोचो अने मा सर्यूना दर्शन नथी करता तो मा सर्यू ना आशिर्वाद मेडवी ने तेमा स्नान करया बादज अवध नगरी मा प्रभु रामना दर्शन खरा आर्थ मा सार्थक थाईचे नमस्कार आप जो रहाचो संदेश निउस तमारी साथे, सत्यनी साथे, संदेश विशेश साथे, हूँ छुनोपूर सर्यू जे साक्षी चे आखा रामायन नी प्रभुना जन्मतिलाई श्री रामना देहत्याग नी आजे सर्यू कही रहीचे तेनी उत्पत्तिनी गाथा एने वेठेला विरहनी गाथा फरियेकवार सर्यू साक्षी बनी रहीचे श्री रामना आगमननी तैयारी नी राम मंदिर ना प्राण प्रतिष्ठा महत्सवनी आने राम लल्ला ना विराजमान धवानी दरस परस मज्जन अरुपाना हरई पाप बेद पुराना नदी पुनित अमित महिमा आती कहिन सकै सारदा मिमल मती अड़्थात वेद पुरान मां कहवायुशे कि सर्युजीना दर्शन, स्पर्श, स्नान अने तेनु जड़ पिवाती पाप नश्ट थाये छे आ पवित्र नदी छे अने तेनी महिमा अप्रम पाड़ छे अने ते मां सरस्वती पन कहीं कहीं शक्ती नथी नदीनों तठ पीडा कुर्ता मां सज उभा रहला पुजारियो सिस्त मद रिते एक हात मां आर्थी अने एक हात मां गंड़ी लेई उभाछे अने आर्थी उतारिया छे सांचनों समय जालरो वागी रेई छे एक साथे नदी तठे धूप साथे दिव्य आर्थी थैरे छे आद्रश्यों गंगा घाटना नथी परंतु अवद नगरी सर्यू तटना छे सर्यू तट पढ़नी आर्थी अने कान मां समढ़ातो आग घंटिनाध जो किटली के आहला दक अनुभूती कराविच है त्रेता यूग केवो ओशे तैनो त्रादर शिभाव अहिया सर्यू तट पर रहली दरेक व्यक्ति ये मां सर्यू नी आर्थी दरिमान अनुभवे ओशे जोद वरशनो वनवास वेठी प्रभूश्री राम पधाले हाता त्यारे भव्य महत्सव अयोध्य वास्य उजवी होतो त्यारे विचार करू अयोध्य वास्य तू पांचु वरश्य वधी प्रभूश्री राम विना पसार करवा पड़े हाता हवे चारे राम लिल्ला पधरवाना होई अने तेमना भव्य महलमा विराजमान थवाना होई तेमने आवकारवानी तैयारी के वी अद्बूत होई तेने शब्दुमा वर्णवी नर्शकाई बस मात्र अनुभवी शकाईश है अध्या आने के लिए अगर जैसे ये जो है बाइस को अगर खुले आम छोड़ नया तो यहां जो है दर्सन करने की आप लोग व्यवस्ता नहीं कर सकते हैं इसलिए जो है पूरे देश में उत्सा है उल्लास है और उस समय भगवान राम जब चुगदावर सुपनवास से राम मंदिर मां राम लल्लानी प्राण प्रतिष्टा थवा जैरी छे जैने लई अवद नगरी मां तड़ामार तयारी थे रेशे एक्विश्मी सदी मां पण अयोत्यानी मुलाकात लेना राने त्रेता योग नी अवद नगरीनी मुलाकात लेदी होय तेवो भाव अनु भ योबाई तेवी तैयारी यूपी सरकार स्री राम मंदिर टरश्ट तरफती करायी छे तॊंदज ने तीमे तेव नगरीनी मुलाकाते शे जा भव्यर राम मंदिर नी प्राण प्रतिष्टा थवानी छे मंदिर ने निर्मान काम गिरी, प्राण प्रतिष्ठा महुत सबनी तैयार्यों, अयोत्या नगरी ने करवामा आवेलो शनगार, त्रेता योक नी थिम पर संस्कुर्ती अने आथु निक्तानों समन वै अतमाम सुखद अनुभूती करावती खट्नावनों अहिया मात्र संदेश न्यूसर साक्षि नती बनिव, परन्तु ते दर्शक्पन बनि र्या छे, जे संदेश न्यूसर निहारी अयोत्या धामनी मुलाकात लिदी होवा नी अनुभूती करे छे प्रभूश्री रामना त्रण माणना भव्य मंदिर ना निर्माणनी कामगिरी चाली रही छे मंदिर नो सींदवार होई के पच्छी मंदिर ना सोनाना दरबाजा होई अयोत्या धामना प्रभूश्री राम जे भुवयाती भव्य महलमा रहता हता तेवी प्रतिती अयोध्य धामनी मुलाकात लेता दर्शनाथियोंने थही लीश है त्यारे तेव नजर समक्ष मंदिर निर्माणनी कामगिरी निहाने छे तो यहां जो है दर्शन करने की आप लोग व्यवस्ता नहीं कर सकते हैं इसे लिए जो है पूरे देश में उत्सा है उलास है और उस समय भगवान राम जब चुदावर सुपनवास से लोटके बापस जब आए थे तिर्टावग में उससे ज़्यादा उत्सा है समय भगवान दियाओ में दिखाई दे रहा है हम लोग बंदिल खंड विलॉंग करते हैं वहां से आये हैं गुसमांस आये हमें देखें कि सारा जो पहले का पास जब यूथ है सर्यू कांठी वस्युषे प्रभूश्री रामनी अयुत्या नगरी आ एज सर्युषे जणे कोश्रेला नंदरना जन्म समय थेला भव्य महोत्सवने निहाडियो छे आ एज सर्युषे ज़े प्रभूश्री रामना चौध वरश्ना वनवासना विरनी साक्षिव छे अने आ एज सर्युषे ज़ेने प्रभूश्री रामना परत फड़ता थेला दिपोत्सव परवने ओजवनी मां पोते सहभागी थे छे इत्यास ने जोयो छे, प्रभूश्री रामने जोया चे, बनलाता समय ने जोयो छे चालो जहिए सर्युषे ज़ेने नदियो नो देश केवाये छे भारत वर्षमा नानी मोटी बस्सो नदियो छे अनि अहिया मोटा पागनी नदी पवित्रा ने पूजनीय मनाये छे त्यारे वात अहिया ए सर्युषे नी अवद नगरीना के नारे खड़खड बहती नदीना छे आ नदी श्री रामना वनवास कार्थी तेमना अयोध्या परत्वरवानी गाथा नी साक्षी रही छे लामकोशेले जन पदनी मुख्य नदी माथी एक छे आ नदीने ब्रह्मा चारेनी पण बतावं आवी छे लामचरित मानसमा तुलसी दासे सर्यु नदीनों महीमा मंडेन कर्यो छे अने तेमने अयोध्यानी मुख्य ओड़क तरेके सर्यू नदीनो पन उल्लेक करयो छे सर्यू नदीनो उल्लेक रूग वेद मा पन करयो छे पौरोनी कथा अनुसार भगवान श्री विश्णुना नेत्र माती सर्यू प्रगट थेई छे आनंद रामाइट ना यात्राकान अनुसार शंकासू नामना दानवे वेद नी चूरी दर्यामा नाके होतो अने तेपन त्याम चुपायगे होतो तेरे बगवान विश्णुने मत्य अवतार धारान करे ओने ते दानवनों वत करे ओतो अने ते बाद वेद परत मेड़ भी तैने ब्रह्माने सौपियो ते समय बगवान श्री विश्णुने आँख माती कुशी ना आँसु निकल्या अने ते प्रेमास्टुने मान सरवर मा राखवा मावया जे बाद वेवस्त माहराजे बाण चलाविव अने ते बाद मान सरवर माथी जल्ड तारा निकली जे सर्यु कहवाई मत्यपुराणना 111 अध्यायमा तो वालमी की रामारिना 24 मा सम्वर्ग मा सर्यूनु वर्णन करायो उझे सर्यू नदी शार्दा नदीनी साहैक नदी छे, जने सर्यू अथवा सर्जू नदी पन कहवाय छे उत्रा खड़नी शारदा नदी थी अलग थी ते यूपी मा बहती जाए छे सर्यु कंगानी साथ साहेक नदी मा थी एक छे माने तानुसार सर्यु नदी ने श्राप पन मडे लो छे अने तेम पन कहाँ छे के सर्यु मा सुनान करवा मात्र थी मनिश्यमार एहली तमाम अशुद्यों नश्ट थाई जाएश है यहाँ सर्यु जी को तील लगा हुआ था तो उनके माता पिदा ने शाप दिया था और इनकी महिमा ये मोख सिदानी कही गई है इनकी उत्पत्ती भगवान विश्नु के नेतर से है इस नाते इनको नेतरजा भी कहा गया है मार शर्जु पतित पावनी है तो इस नाते मार शर्जु की जितनी महिमा कही जाए उतना कम है कलिकाल में मार शर्जु ही प्रभावशाली रहेंगी और इनकी महिमा यहाँ जित असनान करेगा दान चंदन बरत करेगा इनका इनको देख लिए बहुत से लोग देऊ फोलों की माला चढ़ाते हैं और इनकी उत्पत्ती जो है वहां साइड उत्रा खंड से हुई है और यह साइड नेपाल के किसी छोर में जाकर के मिलती है गंगा में जाकर के मिलती है माताजी तो यहां ऐस जो आता है उध्या में वो मा शर्यू पे असनान करके मत्था नवा करके तब आगे हनुमान गही उस रामजनम भूमिक दर्शन करता है। इसलिए मा सर्यू को हम सब बहुत मोक्षदाइनी सर्यू भी कहा जाता है और बिना इनके अशनान से समस्त पाप दुल जाते हैं। हमारे सर पर्थम श्रान करके हनुमान गढ़ी का दर्शन तभी मान नहीं होता है। नहीं तो मान नहीं प्रभू राम करते हैं। और भगमार राम अपनी सरीर को मा सर्यू में अपना बिलीन किये थे। इसलिए इसका बहुत बड़ा तक तो जुड़ा हुआ है हम सभी लोगों के वीज में। और इसको बाराम बार हम सभी लोग प्रडाम करते हैं। अईूध्या नगरी मा हनुमां गटिनी मुलाकात लेता पहला सर्यू माता ना दर्शन करवा त्यां सनान करवू अनिवाड़े कहवायचे। कारण के सर्यूना दर्शन बादज आयोध्यामा प्रभू श्री राम ना दर्शन फढ़ता हौचे। प्रभु श्री राम ना अव्तार थी लई चोध वरस नो वनवास, ते बाद अयोध्या परत फरेला श्री राम नो राजा भिशेक अने सर्यू नदी मास तैमनो देत्याग ते बाद श्रापी थाइज सर्यू नदी, परंदु हवे 5 वरस बाद फरी एकवार जारे राम लल्ला परत फरी रावचे ने राम मंधिरमा विराज मान थवानाशे, तेरे सर्यू पन जाने के ते श्राप पातनी मोगत थशे, अने फरी एकवार राम राजुनी स्थापनानी ते साक्षी बन छे पताए हारा हार महादेर